काजू अझीर ठीक सेग काजू अझीर ठीक सेग बनाने के लिए हमें चाहिए फूल पैट मिल्क जो हमने गरम करके ठंडा किया हुआ है काजू और अझीर के जो पीस है हमने गरम मिल्क में भिगोके रखा है सूगर एंड वेनिला इसक्रीम काजू अंजीर थिकसिक बनाने की सुरुवात करते हैं, उसके लिए सबसे पहले हम आपको काजू अर अंजीर की प्रोसेस बता देते हैं, हमने 7-8 पीस काजू और 3 अंजीर के पीस करके, 1-4 cup गरम मिल्क था, उसको ठंडा करके, उसके अंदर हमने भिगो के रखा है, हमने कम स अब इसको सबसे पहले हम मिक्सर जार में चन कर लेंगे, हम इसको चन करते हैं, हम चेक करते हैं, आप देखिए अभी हमारा हाफ क्रश हुआ है, अब हम इसमें दूध हैर करेंगे और वापस उसकी पेस्ट बनाएंगे, हमने हाफ कप फुल फैट मिल्क को गरम करके, ठंडा करके रखा है, वो हम डाल रहें, हम देख लेते हैं वापस, अब देखिए पेस्ट अच्छी तयार हो गई है, घाड़ा शेक हो गया, हमारा तयार हमें ठीक सेक बनाना है, इसलिए हम इसमें टू स्मॉल स्कूप वेनिला आइसक्रीम एड़ कर रहें, वैसे तो हमने अंदर आइसक्रीम और अंजी डाला इसलिए स्विटनेस आ गई है, बट हमने जो काजू और मिल्क का लेवल लिया है, वो उसको स्विट बनाने के लिए हम अब इसमें वन टू टू टीस्पून इतनी सुगर एड़ कर रहें, अ आप ऐसे भी उसको एंजोई कर सकते हो बनाके, और अगर आपको मिठा जाता चाहिए तो अब अपनी साब से टेस्ट करके सुगर का लेवल भी बढ़ा सकते हो, अब वापस हम इसको चन करेंगे, अब हमारा थिकसेक बनके तयार हो गया होगा, हम एक बार चेक कर लेते हैं, आप देखिए हमारा थिकसेक रेडी है, अब हम इससे एक सर्विंग ग्लास में साव कर रहे हैं, तो साव करने के लिए रेडी है, हैल्डी थिकसेक हमारा काजू अंजेर थिकसेक, मुझका सवाल क्या बनाएं, पाए उसका जवाब, डाउनलोड करो सुवर्णाव एब, लाइप करो, शेयर करो, सब्सक्रेब करो, आई वोप आपको मेरी रेसीपी पसंद आई होगी, थैंक्स पर वाचिएंग,